हेलो बच्चों, आज हम सेकंड क्लास की इंग्लिश की worksheet 28 करेंगे। इसमें हमें इंग्लिश ग्रामर से क्वेश्चंस समझाए गए हैं। फर्स्ट है fill in the blanks with the help of given words. हमें फिल इन द ब्लैंक्स भरने हैं ब्रैकेट में दिए गए वर्ड से, जैसे under, on, in, next to, behind, in between, in front of. Under कहते हैं नीचे को, ऑन होता है पर, यानी किसी चीज़ पर, इन मतलब में, यानी किसी चीज़ में, नेक्स्ट टू होता है साथ में, बिहाइंड कहते हैं पीछे को, इन बिटवीन होता है दो चीज़ों के बीच में, और इन फ्रंट ऑफ कहते हैं किसी के सामने। और यही वर्ड्स हमें फिल इन द ब्लैंक्सेस में भरने हैं। फर्स्ट ए में हमें दे रखा है where is the animal, animal कहाँ है हमें बताना है। The bird is under the chair, जो बर्ड है वो चेयर के नीचे है, इसलिए यहाँ पर अंडर आएगा। Next the snake is under the cot, जो स्नेक है वो कोट के नीचे है, बेड के नीचे है। नेक्स्ट बी पार्ट में हमें दे रखा है where is the ball, ball कहाँ पर है वो बताना है। The ball is in the box, आप चित्र में देख रहे हो कि बॉक्स के अंदर बॉल है, तो ball is in the box आ जाएगा कि बॉक्स में बॉल है। The ball is on the box, अब बॉक्स के ऊपर है बॉल, इसलिए लगाएंगे the ball is on the box, ball box पर है। Next the ant is behind the glass, glass के यानी शीशे के पीछे है चींटी, इसलिए लिखा है the ant is behind the glass. Next the fish is in the fish ball, जो फिश है, मछली है, वो फिश बॉल के अंदर है, इसलिए इन आया कि फिश बॉल में है। Next the crocodile is next to the pond, जो क्रोकोडाइल है वो पॉन्ड के बराबर है यानी बराबर में है। The tiger is on the car, जो टाइगर है वो कार पर है। Next the ball is in front of the box, जो बॉल है वो बॉक्स के सामने है। The ball is in between the boxes, जो बॉल है दो बॉक्सेस के बीच में है, देख रहे हो ना चित्र में, तो इन बिटवीन आया। The ball is behind the box, जो बॉल है वो बॉक्स के पीछे है, इसलिए यहाँ पर बिहाइंड आया। सेकंड क्वेश्चन है चूज द करेक्ट ऑप्शन, हमें सही ऑप्शन पर टिक मार्क करना है। फर्स्ट जो पिक्चर है उसमें जो आंट है यानी चींटी है वो पत्थर पर है, तो यहाँ पर ऑन पर टिक मार्क कर देंगे, ओ एन ऑन। नेक्स्ट में जो चींटी है वो बॉक्स के अंदर जा रही है, तो यहाँ पर इनटू आ जाएगा कि वो अभी ना ही अंदर है और ना ही बाहर है, जा रही है, तो वो इनटू आ जाएगा उसमें।
अभी जो चींटी है वो बॉक्स से थोड़ा बाहर है तो थ्रू आ जाएगा, T H R O U G H through. अब जो नेक्स्ट एरो बना हुआ है उसके पीछे है चींटी, इसलिए बिहाइंड आ जाएगा, पीछे। अब जो चींटी है वो बॉक्स में है तो इसलिए इन पर टिक मार्क लगा दो। अब चींटी किसी पेड़ के नीचे है तो यहाँ पर अंडर पर टिक मार्क आ जाएगा। नेक्स्ट कप के सामने है तो इन फ्रंट ऑफ आ जाएगा। अब जो चींटी है वो बॉक्स से बाहर आ रही है तो आउट ऑफ द बॉक्स आ जाएगा, यानी आउट ऑफ को टिक मार्क कर दो। नेक्स्ट क्वेश्चन में look at the picture and tick the correct sentences. हमें पिक्चर्स को देखना है और सही सेंटेंसेस पर टिक मार्क करना है। Jam is in the bottle सही है क्योंकि बॉटल में जैम है, इज इन द बॉटल वाली लाइन सही होगी। Next a pen is on the pillow, जो ऑन द पिलो वाली लाइन है वो सही होगी कि मतलब जो पेन है वो पिलो पर है। Next a TV is on the wall, जो टीवी है वो वॉल पर है इसलिए ऑन द वॉल वाली लाइन सही होगी। A man is on the rug, on the rug यानी जो आदमी है वो गलीचे पर है तो ऑन द रग वाली लाइन सही होगी। A cake is in the oven, जो केक है वो ओवन में है तो इन द ओवन वाली लाइन सही होगी। नेक्स्ट क्वेश्चन है compound words. When we join two words we get a new word that has different meaning. जब हम दो वर्ड्स को ज्वाइन करते हैं तो हमें एक नया वर्ड मिलता है, एक, एक नया शब्द मिलता है जिसका मीनिंग डिफरेंट होता है, अलग होता है। जैसे बटर और फ्लाई को हम जब ज्वाइन कर देते हैं तो बटरफ्लाई बनता है, और बटरफ्लाई मतलब मधुमक्खी, लेकिन बटर तो मक्खन होता है और फ्लाई मक्खी को कहते हैं, लेकिन जब बटरफ्लाई मिल जाता है तो उस, तो उस वर्ड को कहते हैं तितली। काओ मतलब गाय, बॉय मतलब लड़का। जब काओ और बॉय वर्ड को मिला देते हैं, ज्वाइन कर देते हैं तो काओ बॉय बनता है। काओ बॉय मतलब जो घोड़ा चलाते हैं। नेक्स्ट फुट मतलब पैर, बॉल मतलब बॉल जो होती है जिससे खेलते हैं। अब फुट और बॉल को जब मिला देते हैं तो फुटबॉल बन जाती है, फुटबॉल जो आप देख रहे हो स्क्रीन पर। अब हमें दो वर्ड्स को ज्वाइन करना है और एक नया वर्ड बनाना है। जैसे फर्स्ट पेन, पेन को हम ज्वाइन कर देंगे केक से तो बन जाएगा पेन केक। आई को हम ज्वाइन कर देंगे बॉल से तो आई बॉल बन जाएगी। लेडी को बग से मैच कर देंगे तो लेडी बग एक नया वर्ड बन जाएगा। और लिप को स्टिक से ऐड कर देंगे तो लिपस्टिक बन जाएगा एक नया वर्ड।
नेक्स्ट क्वेश्चन है कंप्लीट द फॉलोइंग क्वेश्चन. हमें इन क्वेश्चंस को पूरा करना है। बच्चों, कुछ क्वेश्चन वर्ड्स होते हैं जैसे who, what, when, where, why, how. ये हम तब यूज़ करते हैं जब हम किसी से क्वेश्चन पूछते हैं, किसी से प्रश्न पूछते हैं। ये सब डब्ल्यू एच फैमिली वर्ड्स कहलाते हैं। अगर कोई तुमसे पूछे डब्ल्यू एच फैमिली वर्ड्स कौन कौन से होते हैं तो आप बोलोगे what, why, who, how, where, when. ये सब डब्ल्यू एच फैमिली वर्ड्स होते हैं। फर्स्ट सेंटेंस में आएगा what. What is your name, इसको हिंदी में कहेंगे तुम्हारा नाम क्या है। सेकंड में आएगा why. Why are you crying, तुम रो क्यों रहे हो। Who broke the toy, किसने खिलौना तोड़ा। नेक्स्ट है how do you feel today, आज तुम्हें कैसा लग रहा है। नेक्स्ट है वेयर आर यू गोइंग, तुम कहाँ जा रहे हो। Next when do you play, तुम कब खेलते हो। नेक्स्ट है वेयर do you live, तुम कहाँ रहते हो। और लास्ट है हाउ ओल्ड आर यू, तुम कितने साल के हो। फिफ्थ क्वेश्चन है look at the picture answer the following question. हमें इस पिक्चर को देखना है और इन प्रश्नों के उत्तर दे रहे हैं। हमें चित्र में, हमें पिक्चर में एक पौधा दिखाया गया है और उस पौधे के भाग बताए गए हैं। ये क्या है बच्चों? ये है पार्ट्स ऑफ अ प्लांट, पौधे के भाग, and things that help it grow, और जो इस पौधे को बढ़ने में हेल्प करती है। अब हमें क्वेश्चंस के आंसर देने हैं। Name any three parts of a plant. हमें किन्हीं तीन भागों के नाम बताने हैं पौधे के। तो मैंने लिखे हैं स्टेम, लीफ, रूट्स। रूट्स मतलब जड़, लीफ मतलब पत्ती, स्टेम मतलब तना। नेक्स्ट है what things help a plant to grow. पौधे को बढ़ने के लिए क्या क्या चीज़ें चाहिए होती है। तो पौधे को बढ़ने के लिए वाटर, सनलाइट, एयर की ज़रूरत होती है। वाटर मतलब पानी, सनलाइट मतलब सूरज की रोशनी, एयर मतलब हवा। नेक्स्ट है which part of the plant is inside the soil. मिट्टी के अंदर कौन सा पौधे का भाग होता है? तो मिट्टी के अंदर पौधे की जड़ें होती है, रूट्स होती हैं। नेक्स्ट है who is taking care of the plants in a picture. कौन पिक्चर में प्लांट्स की देखभाल कर रहा है? तो both the boy and girl are taking care of a plants. जो लड़का और लड़की फोटो में दिखाई दे रहे हैं वो दोनों ही प्लांट्स की देखभाल कर रहे हैं, यानी पौधों की देखभाल कर रहे हैं। नेक्स्ट है टिक द करेक्ट आंसर। हमें सही का निशान लगाना है सही वर्ड पर। Should we pluck the flowers, क्या हमें पौधे तोड़ने चाहिए? तो इसका आंसर होगा नो, नहीं, हमें पौधे नहीं तोड़ने चाहिए। तो नो पर टिक मार्क कर लो। नेक्स्ट है we should water the plants. हमें पौधों को पानी देना चाहिए। यस, सही है ये, हाँ हमें पौधों को पानी देना चाहिए, तो यस पर टिक मार्क कर लो। नेक्स्ट है plants are useful to us. Plants यानी पौधे हमारे लिए बहुत यूजफुल है, तो ये सही है, यस पर टिक मार्क कर लो।
प्लांट्स हमें बहुत सारी चीज़ें देते हैं, पौधे हमें बहुत सारी चीज़ें देते हैं, ऑक्सीजन, फल, सब्जियां, दवाइयाँ, तो इसलिए ये हमारे लिए बहुत ज़रूरी है। लास्ट क्वेश्चन है, draw your favourite flower plant. हमें अपना फेवरेट फ्लावर की पिक यहाँ पर बनानी है, ड्राइंग करनी है या पौधे का चित्र बनाना है। तो मैंने यहाँ पर अपना फेवरेट जो मेरा फ्लावर होता है लोटस, उसकी ड्राइंग कर रखी है। आप भी अपने फेवरेट प्लांट या फ्लावर की ड्राइंग यहाँ पर कर लेना। तो बच्चों ये थी हमारी सेकंड क्लास की worksheet 28 english की। आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करिए।